मॉर्निंग एवरीवन आज के इस क्लास में हम लोग एक नया इम्पोर्टेंट टॉपिक पढ़ेंगे और वो है हम the Otto cycle. Otto cycle basically काफ़ी इम्पोर्टेंट है और यहाँ से काफ़ी क्वेश्चंस भी पूछे जाते हैं एग्जाम्स में। तो ऑटो साइकिल्स जो है ये निकोलस ऑटो के द्वारा प्रपोज किया गया था। इसको हम लोग as a constant volume heat addition cycle भी कहते हैं। हीट एडिशन साइकिल से के नाम से भी ये जाना जाता है ऑटो साइकिल, है ना। ये ऑटो साइकिल्स के ऊपर जो हमारा प्रैक्टिकल डिवाइस जो वर्क करता है वो है स्पार्क इग्निशन इंजन, जिसको हम लोग एसआई इंजन कहते हैं। स्पार्क इग्निशन यानी कि एसआई इंजन, है ना। या फिर यही हमारा क्या हो गया, एक तरह का पेट्रोल इंजन हो गया। तो ये जो डिवाइस, ये जो मशीन है, इंजन है, वो ऑटो साइकिल पे काम करता है, है ना। तो ऑटो साइकिल में बेसिकली जो है, या इसमें भी चार प्रोसेस होता है, फोर प्रोसेस होता है। तो जो इंटरनल कंबशन इंजन है, जिसमें हमारा फ्यूल का जो कंबशन है वो सिस्टम के अंदर किया जाता है, जहाँ से वो हीट एनर्जी प्रोड्यूस करती है और उस हीट एनर्जी को जो इंजन है वो कन्वर्ट करता है मैकेनिकल वर्क में। तो जो एसआई इंजन है, पेट्रोल इंजन, जो कि हमारा ऑटो साइकिल पे काम करता है, और ये ऑटो साइकिल में बेसिक जो है वो चार प्रोसेस होता है। तो ये प्रोसेस कैसे होता है वो हम लोग देखते हैं। तो जो एसआई इंजन का जो बेसिक कंस्ट्रक्शन है उसमें एक हमारा सिलेंडर होता है। ये जैसे ये हमारा एक सिलेंडर हो गया, सिलेंडर के साथ ये एक पिस्टन हो गया, पिस्टन हो गया, ये कनेक्टिंग रड हो गया, क्रैंक हो गया। तो ये हमारा बेसिक अरेंजमेंट्स है। सिलेंडर का जो पॉइंट्स यानी कि जो एट the volume जहाँ पिस्टन मैक्सिमम पहुँच पाता है वो उसका टॉप डेड सेंटर कहलाता है। और पिस्टन जहाँ पर लोअर जो लेंथ है, जहाँ तक पिस्टन बॉटम में आती आ सकती है, तो वो लिमिट उसका बॉटम डेड सेंटर कहलाता है। और जो टीडीसी से बीडीसी का जो डिस्टेंस है ये उसका स्ट्रोक लेंथ कहलाता है। और ये टीडीसी और बीडीसी के बीच का जो ये वॉल्यूम्स है जिसको हम लोग स्ट्रोक वॉल्यूम कहते हैं। और स्ट्रोक वॉल्यूम के एबव यहाँ पर जो सिलेंडर हेड है, सिलेंडर हेड और टीडीसी जहाँ पर पिस्टन है, इसके बीच का जो ये वॉल्यूम स्पेस है इसको हम लोग क्लियरेंस वॉल्यूम कहते हैं।
इसमें दो वाल्व होता है, इनलेट वाल्व होता है जिससे हमारा मिक्सचर जो है वो एंट्री करता है सिलेंडर के अंदर, और एक एग्जॉस्ट वाल्व होता है जहाँ से हमारा बर्न्ट गैस जो है वो बाहर निकलता है, है ना। इसके साथ ही इसमें स्पार्क प्लग होती है जो कि इग्निशन को, जो स्टार्टिंग इग्निशन जो होती है वो स्पार्क प्लग के मदद से ही किया जाता है। तो उसमें हम लोग जो बेसिक चार प्रोसेस है इस इंजन में, वो हमारा सबसे फर्स्ट है सक्शन, सक्शन सेकेंड होता है कंप्रेशन, थर्ड होता है इसमें एक्सपेंशन, और फोर्थ वन होता है एग्जॉस्ट। तो ये चार प्रोसेस होती है एसआई इंजन में, और यही चार प्रोसेस के आधार पर जो है OTTO CYCLES में हम लोग जो डिफरेंट प्रोसेस से ये ये जो सक्शन, कंप्रेशन, एक्सपेंशन, एग्जॉस्ट है वो परफॉर्म होता है। तो सबसे पहला जो होता है वो सक्शन प्रोसेस होती है। सक्शन प्रोसेस में पिस्टन इनिशियली हमारा टॉप डेड सेंटर टीडीसी पे होता है, और यहाँ पर जो टीडीसी है तो चूंकि यहाँ पर सिलेंडर हेड और पिस्टन के बीच में ये जो क्लियरेंस वॉल्यूम है, इसमें क्या हुआ है अभी इनिशियली इसमें कुछ एयर भरा हुआ है। तो जैसे ही पिस्टन हमारा सक्शन स्ट्रोक में टीडीसी से बीडीसी की ओर मूव करता है तो यहाँ पर जो वॉल्यूम्स है वो वॉल्यूम्स इंक्रीज होती है, जिस वजह से यहाँ पर प्रेशर जो है वो ड्रॉप करता है, यानी वैक्यूम क्रिएट होता है। क्योंकि ज-, क्योंकि जैसे ही पिस्टन टीडीसी से बीडीसी की ओर मूव करेगा, ये एक जो वॉल्यूम्स है उसको वो वैकेंट करेगा, खाली करेगा। तो इससे वॉल्यूम हमारा इंक्रीज होगा तो यहाँ पर प्रेशर जो है वो घट जाएगा, और जैसे ही प्रेशर यहाँ पर घट के और एटमॉस्फेरिक प्रेशर से लोअर हो जाती है, वैसे ही यहाँ पर जो है चार्ज का आना शुरू हो जाता है। और सिलेंडर में जो चार्ज आता है वो यहाँ पर आता है एयर एंड फ्यूल मिक्सचर। ये जो है आ, क्योंकि इनलेट वाल्व जो है डायरेक्ट इनलेट मैनिफोल्ड से कार्बोरेटर से जुड़ा रहता है, जहाँ पर एयर और फ्यूल का मिक्सिंग होती है। तो जैसे ही पिस्टन के द्वारा सक्शन क्रिएट होता है सिलेंडर के अंदर, वो जो एयर फ्यूल मिक्सचर जो फ्रेश चार्ज है वो कार्बोरेटर से निकलकर और इनलेट मैनिफोल्ड से होते हुए ये सिलेंडर में आना शुरू कर देता है। और ये चार्ज तब तक आते रहता है जब तक कि पिस्टन हमारा यहाँ पर बीडीसी पर ना पहुंच जाए। जैसे ही बीडीसी पे पहुंच गया, चूंकि ये बीडीसी पिस्टन का ये लिमिटिंग डिस्टेंस है, इससे लोअर पिस्टन अब जा नहीं सकता है। तो जो जो इतना जो स्पेस खाली किया स्वेप्ट वॉल्यूम।
है ना। तो उसमें वो आ, सिर्फ और सिर्फ क्या किया, वो एयर और फ्यूल मिक्सचर को चार्ज के रूप में वो पूरा सिलेंडर में फिल किया, है ना। और ये जो प्रोसेस होता है सक्शन का वो एट कांस्टेंट प्रेशर, है ना, क्योंकि यहाँ पिस्टन मूव कर रहा है जिस कारण से अंदर वैक्यूम क्रिएट हो रहा है, प्रेशर ड्रॉप कर रहा है, बट यहाँ पर चार्ज का जो इनलेट है वो जितना ड्रॉप कर रहा है उतना चार्ज का इनलेट होने के कारण वो उतना बढ़ जा रहा है। तो ओवरऑल इसमें जो सिलेंडर के अंदर है वो सक्शन के ड्यूरेशन में कहते हैं कि प्रेशर जो है इसमें कांस्टेंट रहता है, तो एट कांस्टेंट प्रेशर पर ये सक्शन होता है। तो इसको हम लोग यहाँ पर अगर हम OTTO CYCLE के रूप में दिखाएं तो पहले हम लोग यहाँ पीवी डायग्राम ड्रॉ करते हैं प्रेशर और वॉल्यूम का। तो इसमें इनिशियली यहाँ से क्या होगा, कांस्टेंट प्रेशर पर ये लाइन सीधा ड्रॉ होगा, है ना, सक्शन में ये कांस्टेंट प्रेशर पे होता है। इसके बाद जो है अब सक्शन स्ट्रोक जब खत्म होती है तो जो चार्ज है वो हमारा सिलेंडर में आ चुका होता है, इनलेट वाल्व सक्शन में खुला रहता है, एग्जॉस्ट वाल्व बंद रहता है। और जब सक्शन एंड होती है तो पिस्टन हमारा बीडीसी पे होता है। इसके बाद हमारा जो सेकेंड स्ट्रोक है, है ना, सेकेंड स्ट्रोक बेसिकली ये जो हम लोग एसआई इंजन है ये हम लोग फोर स्ट्रोक एसआई इंजन के बारे में पढ़ रहे हैं, क्योंकि फोर स्ट्रोक एसआई इंजन का मतलब हो गया कि एक साइकिल चार स्ट्रोक में कंप्लीट होगा, तो एक स्ट्रोक सक्शन का हो गया। दूसरा स्ट्रोक जब होता है कंप्रेशन का, तो कंप्रेशन में पिस्टन हमारा कहाँ है, बीडीसी पर है, और यहाँ पर चार्ज जो है एयर फ्यूल मिक्सचर जो है वो पूरा भरा हुआ है। अब सेकेंड कंप्रेशन स्ट्रोक के ड्यूरेशन में जो इनलेट और एग्जॉस्ट वाल्व है ये दोनों ही क्लोज रहता है, और पिस्टन का जो मूवमेंट है वो हमारा बीडीसी से टीडीसी की ओर होता है। तो स्वाभाविक है जब पिस्टन बीडीसी से टीडीसी की ओर ड्रॉ मूव करेगा तो सिलेंडर के अंदर का जो वॉल्यूम है उसको वो कॉन्स्टेंटली वो डिक्रीज करते जाएगा, है ना। और वो क्या करेगा कि पहले जो इस लार्ज एरिया वॉल्यूम में जितना चार्ज भरा हुआ था, और जब ये कंप्रेशन स्ट्रोक कंप्लीट करेगा तो पिस्टन आ जाएगा हमारा टीडीसी पर। तो ये जितना हमारा स्वेप्ट वॉल्यूम का जो चार्ज है प्लस क्लियरेंस वॉल्यूम का जो चार्ज है वो सबको वो स्वीप करते हुए वो क्लियरेंस वॉल्यूम में ला देगा। तो जब लार्ज वॉल्यूम के चार्ज को एक स्मॉल वॉल्यूम में वो ला करके रख दिया तो यहाँ पर ऑब्वियसली है कि प्रेशर जो है वो इंक्रीज कर जाएगा, क्योंकि यहाँ पर क्या हुआ है, ये जो चार्ज उसका कंप्रेशन हुआ है उसको लार्ज वॉल्यूम से स्मॉल वॉल्यूम में कन्वर्ट कर दिया तो प्रेशर बढ़ गया। तो यहाँ पर क्या हुआ, सेकेंड स्ट्रोक जो है ये कंप्रेशन का होता है है ना। तो ये जो सेकेंड स्ट्रोक कंप्रेशन है, ये हमारा जो प्रोसेस होता है वो हम लोग कहते हैं कि ये प्रोसेस आइसेंट्रोपिक कंप्रेशन होता है। आइसेंट्रोपिक कंप्रेशन का मतलब हो गया कि ये रिवर्जिबल आइडियाबेटिक, इसी को हम लोग रिवर्जिबल आइडियाबेटिक प्रोसेस कहते हैं। तो इसमें मान के चलते हैं सिलेंडर पूरी तरह से इंसुलेट है और दोनों ही वाल्व क्लोज है, तो कहीं से भी इसमें हीट का जो इनलेट है या एग्जिट है वो सिस्टम बाउंड्री से नहीं हो रहा है। तो अगर सिस्टम बाउंड्री से किसी प्रकार का हीट इंटरेक्शन नहीं है तो वो एक आइडियाबेटिक प्रोसेस हुआ, है ना। तो इसमें जो कंप्रेशन प्रोसेस हो गया वो क्या हो गया, आइसेंट्रोपिक कंप्रेशन हो गया। इसको हम लोग यहाँ पर जो कर्व है, पीवी डायग्राम है, इसको हम लोग यहाँ पर इस प्रकार से दिखाएँगे। ये ये क्या आएगा, एक कर्व के रूप में आएगा, ये एक कर्व के रूप में आएगा। तो यहाँ पर हम लोग पॉइंट का नाम दे देते हैं वन, और वन से टू हमारा क्या हो गया, ये आइसेंट्रोपिक कंप्रेशन, यानी पीवी के पावर गामा बराबर कांस्टेंट, ये एक आइडियाबेटिक प्रोसेस हो गया। तो इस तरह से हमारा कंप्रेशन स्ट्रोक कंप्लीट होता है। अब थर्ड आता है एक्सपेंशन स्ट्रोक। जैसे ही पिस्टन अब हमारा कंप्रेशन स्ट्रोक कंप्लीट करता है तो वो आ जाता है टीडीसी पर, और सारा जो सिलेंडर का वॉल्यूम है का जो चार्ज है उसको वो क्लियरेंस वॉल्यूम में ला देता है। तो यहाँ पर प्रेशर काफ़ी ज़्यादा इंक्रीज कर जाता है। तो इसी वक्त जो है ये स्पार्क प्लग के थ्रू यहाँ पर स्पार्क किया जाता है, है ना। और ये स्पार्क होने की वजह से जो इसमें मिक्सचर है वो मिक्सचर अब हीट गेन करना स्टार्ट कर देता है। वो स्पार्क प्लग से जो स्पार्क हुआ है उससे वो हीट गेन करेगा, और ये हीट जो गेन करेगा तब तक गेन करते जाएगा जब तक कि ये अपना इग्निशन टेम्परेचर को गेन न कर ले। जब जब ये इग्निशन टेम्परेचर को ये चार्ज गेन कर लेगा तो यहाँ पर पहला जो फ्लेम फ्रंट है वो क्रिएट हो जाएगा, और फिर नेक्स्ट चार्ज जो है वो इसी फ्लेम फ्रंट से हीट होकर के अपना फ्लेम बनाएगा, और इस तरह से ये फ्लेम जो है वो आगे की ओर लगातार सक्सेसिवली बढ़ते जाएगा। तो यहाँ पर फर्स्ट फ्लेम फ्रंट जो बना वो हमारा हीट एडिशन जो हुआ वो स्पार्क के थ्रू हुआ। तो इसको जो ये प्रोसेस कहते हैं कि ये जो हमारा प्रोसेस हुआ ये कांस्टेंट वॉल्यूम पे, ये एक कांस्टेंट वॉल्यूम पे हीट ऐड हुआ है, कांस्टेंट वॉल्यूम हीट एडिशन। तो इसकी वजह से इसमें टेम्परेचर जो है वो काफ़ी राइज किया है ना। तो इसको हम OTTO CYCLE पे जो शो करेंगे तो यहाँ पर कांस्टेंट वॉल्यूम होगा तो सीधा वर्टिकल लाइन आ जाएगा, और ये constant volume heat addition process हो गया। तो ये टू से थ्री हमारा कांस्टेंट प्रेशर Sorry constant volume heat addition हो गया, यहाँ पर हीट हम ऐड किए। अब जैसे ही इसमें हमारा फ्लेम फ्रंट बन गया एक, उसके बाद ये फ्लेम फ्रंट काफ़ी तेज़ी से पिस्टन की तरफ बढ़ता है, क्योंकि बाकी चार्ज जो अभी तक नहीं फ्लेम बनाया है वो इस फ्लेम से हीट लेकर के भी वो फ्लेम में कन्वर्ट हो रहा है। तो इस वजह से ये चार्ज जो है वो काफ़ी ज़्यादा इसका एक्सपेंशन होना शुरू होता है और ये चार्ज फ्लेम बहुत तेज़ी से बढ़ते हुए पिस्टन सरफेस की ओर आती है और वो पिस्टन को जो है नीचे की ओर पुश करती है, है ना। इसको मतलब हम लोग एज ए पावर स्ट्रोक भी कहते हैं, क्योंकि यही स्ट्रोक है पूरे साइकिल में जिसमें गैस जो है वो पिस्टन के ऊपर अपना पावर लगाती है और यही पावर से बाकी जो तीन स्ट्रोक है वो इसी पावर के इससे एनर्जी से वो भी प्रोसेस ये स्ट्रोक कंप्लीट होता है। तो यहाँ पर ये काफ़ी तेज़ी से इसको क्या करता है, पुश करता है और पिस्टन काफ़ी तेज़ी से टीडीसी से बीडीसी की तरफ आती है, है ना। तो इसको हम लोग कहते हैं यहाँ पर क्या हो रहा है, एक्सपेंशन हो रहा है। यहाँ पर जो गैस है वो एक्सपेंड कर रहा है। तो जो थर्ड प्रोसेस है और ये जो एक्सपेंशन है वो कैसा एक्सपेंशन, आइसेंट्रोपिक एक्सपेंशन होता है। ये आइसेंट्रोपिक एक्सपेंशन हो गया। तो इसमें चूँकि सिलेंडर इंसुलेट है, वाल्व दोनों क्लोज्ड है, कहीं से हीट इंटरेक्शन नहीं है, तो आइडियाबैटिक प्रोसेस हो गया और वो रिवर्जिबल आइडियाबैटिक है, तो ये आइसेंट्रोपिक एक्सपेंशन कहलाता है। तो इसको हम लोग यहाँ पर साइकिल के ऊपर आइसेंट्रोपिक एक्सपेंशन को इस तरह से कर्व लाइन से हम लोग दिखाएंगे। ये हमारा फोर पॉइंट हो गया। तो आफ्टर एक्सपेंशन जो है पिस्टन वापस आ जाती है कहाँ पर, बीडीसी पर, जब एक्सपेंशन कंप्लीट होता है। उसके बाद जो है वो हमारा फोर्थ स्ट्रोक स्टार्ट होता है, जो है कि एग्जॉस्ट स्ट्रोक। एग्जॉस्ट स्ट्रोक में क्या होता है, यहाँ पर एग्जॉस्ट वाल्व, ये एग्जॉस्ट वाल्व है, ये खुल जाती है और चूंकि अब सिलेंडर के अंदर बर्निंग हो चुका है तो इसके अंदर सिर्फ क्या रहता है, बर्न्ट गैस रहती है। तो जैसे ही इस स्ट्रोक में एग्जॉस्ट वाल्व खुलती है और पिस्टन हमारा बीडीसी से टीडीसी की ओर मूव करती है और ये सारे बर्न्ट गैस को ये एग्जॉस्ट वाल्व के थ्रू जो है ये स्वीप आउट कर देती है, है ना। उससे पहले ये होता है कि जब हमारा एक्सपेंशन होती है और अब हमारा एग्जॉस्ट स्टार्ट होता है, उस वक्त जो हीट है इसके अंदर का, वो हीट का कहीं ना कहीं ट्रांसफर होता है। इसी वॉल्यूम पे कुछ हीट हमारा पिस्टन के थ्रू निकल गया, कुछ सिलेंडर को हॉट करने में चला गया। तो इस तरह से यहाँ पर हीट का लगातार रिजेक्शन होता है और ये रिजेक्शन प्रोसेस जो है वो होता है एट कांस्टेंट वॉल्यूम पे, कांस्टेंट वॉल्यूम हीट रिजेक्शन होता है।
तो इसको हम लोग यहाँ OTTO CYCLE पे दिखाएँगे कि यहाँ पर ये कांस्टेंट वॉल्यूम सीधा वर्टिकल लाइन आएगा और ये और हीट यहाँ पर क्या करेगा, वो अपना रिजेक्ट करेगा। और फिर रिजेक्ट करने के बाद जब एग्जॉस्ट स्ट्रोक स्टार्ट होगा तो यहाँ पर जितने भी बर्न्ट गैसेज सिलेंडर के अंदर है वो सबको एग्जॉस्ट वाल्व के थ्रू वो बाहर निकाल देगा। इस तरह से जो पिस्टन है वो वापस टीडीसी पर आ जाएगा और जो हमारा जो वॉल्यूम है बर्न्ट गैस का वो घट के फिर क्लियरेंस वॉल्यूम पे आ जाएगा, जहाँ से हमको साइकिल जो है वो स्टार्ट हुआ था। तो इस तरह से ये चार स्ट्रोक में जो है वो हमारा साइकिल कंप्लीट होता है। तो हम यहाँ कह सकते हैं कि जो हमारा OTTO CYCLE है इसका हम लोग मॉडिफाइड रूप में जो हम कंसीडर करते हैं, क्योंकि वन डैश से वन जो है वो सक्शन और एग्जॉस्ट है, यहाँ पर ये क्या है, सक्शन एंड एग्जॉस्ट है, तो ये सेम ही लाइन के ऊपर है। तो साइकिल में हम कंसीडर करते हैं ये वन टू थ्री फोर, ये जो है वो हमारा बेसिक सिंपल OTTO CYCLE हो गया है ना। तो इसको हम लोग एक अलग से ड्रॉ कर लेते हैं। ये पीवी डायग्राम हो गया, यहाँ से वन से टू प्रोसेस जो है, वन से टू प्रोसेस, यहाँ हम लोग क्या क्या देखे हैं, प्रोसेस वन से टू, इसमें क्या है, आइसेंट्रोपिक कंप्रेशन है, आइसेंट्रोपिक कंप्रेशन है जहाँ पर वॉल्यूम घटती है we one से we to. फिर प्रोसेस हमारा यहाँ पर टू से थ्री, ये है हमारा constant volume heat addition, constant volume heat addition. तो यहाँ पर क्या होगा, कांस्टेंट वॉल्यूम हमारा हीट ऐड होगा। फिर थर्ड हमारा जो प्रोसेस है थ्री से फोर, इसको हम लोग कहते हैं आइसेंट्रोपिक एक्सपेंशन। तो यहाँ पर क्या होगा, ये इस तरह से आइसेंट्रोपिक कर्व, कर्व आएगा पीवी डायग्राम पे, तो ये हमारा फोर पॉइंट हो गया। और फिर प्रोसेस जो है फोर से वन, इसको हम कहते हैं कांस्टेंट वॉल्यूम हीट रिजेक्शन। तो यहाँ फोर से वन क्या हो जाएगा, कांस्टेंट वॉल्यूम हीट रिजेक्शन। तो ये भी हमारा एडियाबैटिक प्रोसेस है और ये भी हमारा एडियाबैटिक प्रोसेस है। ये हमारा कांस्टेंट वॉल्यूम हीट एडिशन जहाँ पे क्यू वन ऐड होता है, और ये कांस्टेंट हीट rejection, constant volume heat rejection, जहाँ से हमारा हीट रिजेक्ट होता है। तो यही हमारा क्या है, OTTO CYCLE का पीवी डायग्राम है। इसी को अगर हम लोग यहाँ पर टेम्परेचर इंट्रोपी डायग्राम पे ड्रॉ करें, टीएस डायग्राम, तो जैसे वन से टू आइसेंट्रोपिक है तो यहाँ पर ये सीधा वर्टिकल लाइन आ जाएगा, और टू से थ्री कांस्टेंट वॉल्यूम है तो यहाँ पर टीएस का कोऑर्डिनेट पे जो कांस्टेंट वॉल्यूम प्रोसेस होती है वो हमारा ऐसे कर्व आता है। तो इस तरह से ये वन हो गया, टू हो गया, थ्री हो गया। फिर थ्री से फोर आइसेंट्रोपिक एक्सपेंशन है तो यहाँ पर फिर ये हमारा आइसेंट्रोपिक सीधा वर्टिकल लाइन आ जाएगा, और फोर से वन यहाँ कांस्टेंट वॉल्यूम हीट रिजेक्शन है तो ये फिर वापस यहाँ से कर्व हो जाएगा। तो इस तरह से वन टू थ्री फोर यही हमारा क्या है, OTTO CYCLE है। तो OTTO CYCLE में जो चार प्रोसेस होता है वो हमारा दो आइसेंट्रोपिक होता है और दो कांस्टेंट वॉल्यूम प्रोसेस होता है। तो अब हम लोग क्या करते हैं कि इस साइकिल से हम इफिशियंसी निकालते हैं कि इसका OTTO CYCLE का थर्मल इफिशियंसी कितना होगा। तो अब हम लिखते हैं thermal efficiency, thermal efficiency of OTTO CYCLE इसका कितना होगा। तो हम लोग जो थर्मल एफिशिएंसी निकालते हैं वो हम लोग निकालते हैं जितना हमको वर्क आउटपुट भी मिलता है वो हमारा आउटपुट हो गया, और जितना हम लोग हीट सप्लाई देते हैं वो हीट सप्लाई, यही हमारा इनपुट हो गया। आउटपुट जो वर्क मिलता है वो आउटपुट, और जो हम हीट सप्लाई करते हैं वो इनपुट। तो thermal efficiency of OTTO CYCLE जो हो जाएगा वो work output by heat supply. तो यहाँ पर अगर हम लोग as a first law of thermodynamics को देखें, फर्स्ट लॉ ऑफ थर्मोडायनेमिक्स जो कि एनर्जी कंजर्वेशन पे बेस्ड होता है, तो हमने जितना हीट सप्लाई किया और जितना हीट इसमें से रिजेक्ट होगा, तो यही दोनों का जो डिफरेंस है वही कहलाता है नेटवर्क आउटपुट हमें मिलेगा, क्योंकि यहाँ पर नेट एनर्जी क्या रहेगा, कंजर्व रहेगा। तो यहाँ पर जो हमें वर्क आउटपुट मिलेगा वो जितना हमने हीट सप्लाई किया और माइनस जितना हीट रिजेक्ट हो गया, यही दोनों डिफरेंस जो है वो हमारा क्या होगा, वर्क आउटपुट होगा। तो इसी वैल्यू को हम लोग पुट करेंगे तो यहाँ पर क्या हो जाएगा, वर्क आउटपुट हो जाएगा Q S minus Q R by Q S.
अब हीट सप्लाई हीट सप्लाई जो है यहाँ पर एज ए कांस्टेंट वॉल्यूम पे हो रहा है और टू से थ्री प्रोसेस में हो रहा है। तो इसका हीट सप्लाई का जो यहाँ पर फॉर्मूला हो जाएगा, वो हो जाएगा M C V T three minus T two. और हीट रिजेक्शन का क्या हो जाएगा, ये फोर से वन हो रहा है, ये भी कांस्टेंट वॉल्यूम पे है तो इसको हम लोग M C V T four minus T one, ये हमारा हो गया हीट रिजेक्शन और हीट सप्लाई का। इसको हम लोग यहाँ पर पुट करेंगे तो यहाँ पर हो जाएगा M C V T three minus T two और minus M C V T four minus T one by M C V T three minus T two. M C V सब में है, हम कॉमन लेके कैंसिल कर देंगे तो ये हो जाएगा T three minus T two और minus T four minus T one और by T three minus T two. इसको हम रिसॉल्व करेंगे तो थर्मल एफिशिएंसी हो जाएगा one minus T four minus T one by T three minus T two. यहाँ पर हम क्या करते हैं, थर्मल एफिशिएंसी जो है ये बराबर वन हो जाएगा, माइनस टी वन कॉमन ले लेते हैं तो यहाँ क्या हो जाएगा T four by T one minus one by T, यहाँ से टी टू कॉमन ले लेते हैं तो T three by T two minus one. अब हम लोग चलते हैं किसमें, तो प्रोसेस वन से टू में। प्रोसेस वन से टू, तो प्रोसेस वन से टू क्या है, तो ये आइसेंट्रोपिक कंप्रेशन है। तो आइसेंट्रोपिक कंप्रेशन है तो यहाँ पर जो टेम्परेचर और वॉल्यूम का जो रिलेशन होगा, तो टेम्परेचर वॉल्यूम का रिलेशन हो जाएगा T two by T one बराबर हो जाएगा V two by V one के power gamma minus one, sorry V one by V two हो जाएगा, क्योंकि टी वन we one के पावर गामा माइनस वन बराबर टी टू we to के पावर गामा माइनस वन है ना। तो यहाँ पर V one by V two. अब हम लोग चलते हैं किसमें, प्रोसेस थ्री से फोर में। ये हमारा आइसेंट्रोपिक एक्सपेंशन है, तो इसमें रिलेशन टेम्परेचर और वॉल्यूम का क्या होगा, T three by T four बराबर V four by V three के पावर गामा माइनस वन। अगर हम लोग यहाँ पर साइकिल को देखें तो साइकिल में टू से थ्री हमारा कांस्टेंट वॉल्यूम है, तो we three बराबर we to हो जाएगा, और यहाँ पर फोर से वन में क्या होगा, we four बराबर we one हो जाएगा, है ना। तो इसको हम लोग कन्वर्ट करते हैं तो we four हमारा we one के बराबर है और we three जो है वो we to के बराबर है, ये पावर गामा माइनस वन। इसको हम इक्वेशन ए मान ले, इसको अगर इक्वेशन बी मान लें तो इक्वेशन ए एंड बी से, तो हम देख रहे हैं कि दोनों का जो आर एच एस है वो बराबर है तो इसका एल एच एस भी क्या होगा, बराबर हो जाएगा। T two by T one बराबर हो जाएगा T three by T four के, है ना। या फिर इसको हम लोग ऐसे लिख सकते हैं T two by T three, T two by T three बराबर T one by T four. तो यहाँ पर हम देखेंगे, इसको हम लोग इक्वेशन वन मान लेते हैं, तो यहाँ पर क्या होगा, T four by T one और यहाँ है T three by T two, तो दोनों क्या हो गया, इस यहाँ से दोनों, ये दोनों इक्वल हो गया, तो ये दोनों ही क्या होगा, कैंसिल हो जाएगा। तो हमारा यहाँ से थर्मल इफिशियंसी का फॉर्मूला शॉर्ट होकर के क्या आ जाएगा, वो आ जाएगा one minus T one by T two. तो इस तरह से ये हमारा एक थर्मल इफिशियंसी का आ गया है ना। लेकिन यहाँ पर अभी हम लोग पीछे जो है T one by T two जो है वो निकाले हैं, T two by T one बराबर V one by V two के पावर गामा माइनस वन हो जाएगा। तो T one by T two इसका अपोजिट हो जाएगा V two by V one. तो यहाँ से थर्मल इफिशियंसी जो है वो हमारा क्या हो जाएगा, OTTO CYCLE का वो हो जाएगा one minus V two by V one के पावर गामा माइनस वन। इसको हम लोग और ऐसे लिख सकते हैं one minus one by V one by V two के power gamma minus one. V one by V two इसको हम लोग कहते हैं कंप्रेशन रेशियो, इसको हम लोग बोलते हैं कंप्रेशन रेशियो। इसको हम लोग आर से डिनोट करते हैं, क्योंकि हमारा जो OTTO CYCLE में प्रोसेस है वन से टू वो कंप्रेशन है, तो we one volume को कंप्रेस करके we to volume में कन्वर्ट कर रहे हैं, तो इसीलिए यहाँ पर जो we one का वैल्यू है और यहाँ जो we to का वैल्यू है, ये we one और we to यही हमारा कंप्रेशन रेशियो है। तो इस तो हमारा जो फॉर्मूला है वो सिंप्लीफाई हो करके थर्मल इफिशियंसी जो ऑटो का होगा वो हो जाएगा one minus one by R के पावर गामा माइनस वन। तो ये क्या हो गया, थर्मल इफिशियंसी OTTO CYCLE का आ गया। हम क्या देख रहे हैं कि थर्मल इफिशियंसी जो OTTO CYCLE का है वो दो ही चीज पर डिपेंड कर रहा है। एक पहला जो है कंप्रेशन रेशियो पे डिपेंड कर रहा है, कंप्रेशन रेशियो पे डिपेंड कर रहा है, और दूसरा जो specific heat capacity ratio gamma, इस चीज पर डिपेंड कर रहा है। तो अगर हम यहाँ पर कंप्रेशन रेशियो की वैल्यू को अगर हम इंक्रीज करते हैं, तो कंप्रेशन वैल्यू को इंक्रीज करेंगे तो ये टर्म इंक्रीज होगा, ये इंक्रीज होगा तो ये ओवरऑल टर्म डिक्रीज होगा, यानी कि इफिशियंसी जो है वो इंक्रीज करेगा।
तो OTTO CYCLE में कंप्रेशन रेशियो को बढ़ाने पर जो थर्मल इफिशियंसी है वो भी इंक्रीज करता है। Similarly specific heat capacity ratio को भी अगर हम इंक्रीज करते हैं तो भी हमारा थर्मल इफिशियंसी क्या होगा, इंक्रीज करेगा। तो हम यहाँ क्या होता है, डिजायर करते हैं कि कंप्रेशन रेशियो जितना ज़्यादा से ज़्यादा हो उतने ही थर्मल इफिशियंसी मिलेगा। बट इसमें कुछ मैकेनिकल इफेक्ट के कारण, कुछ नॉकिंग इफेक्ट के कारण जो इसका कंप्रेशन रेशियो होता है वो कहीं ना कहीं एक लिमिटिंग हो जाती है OTTO CYCLE में। और मैं जनरली इसका जो कंप्रेशन रेशियो होता है वो सिक्स से लेके टेन तक जनरली वैरी करता है, इतना के अंदर हम लोग रखते हैं, क्योंकि इससे ज़्यादा मैक्सिमम करने पर फिर साइकिल जो है वो इनएफिशिएंट होने लगता है। तो ये उसका कुछ लिमिटेशन है। तो इस तरह से हम जितना चाहेंगे मैक्सिमम कंप्रेशन रेशियो रख के एफिशिएंसी को हम बढ़ा सकते हैं। इसमें कभी-कभी मीन इफेक्टिव प्रेशर भी पूछता है, तो हम लोग याद रखेंगे कि mean effective pressure of cycle, cycle का मीन इफेक्टिव प्रेशर जो होता है वो होता है work output by swept volume, swept volume, swept volume मतलब V one minus V two. तो ये फॉर्मूला से हम लोग साइकिल का मीन इफेक्टिव प्रेशर भी निकाल सकते हैं। तो इस तरह से इसमें जो मेन याद रखने वाला पॉइंट है कि जो OTTO CYCLE में जो चार प्रोसेस होता है वो याद रखना है कि isentropic compression, constant volume heat addition, isentropic expansion और कांस्टेंट वॉल्यूम हीट रिजेक्शन। दूसरा चीज है कि ये डायग्राम को हम लोग इसमें याद रखेंगे कि पीवी डायग्राम OTTO CYCLE का इस प्रकार से होता है और टीएस डायग्राम इस प्रकार से होता है, है ना। इसके बाद थर्मल एफिशिएंसी हम लोग देखें कि थर्मल एफिशिएंसी OTTO CYCLE का one minus one by R के power gamma minus one, R compression ratio है और कंप्रेशन रेशियो को अगर हम बढ़ाते हैं तो OTTO CYCLE का थर्मल एफिशिएंसी बढ़ता है, साथ ही गामा जो स्पेसिफिक हीट कैपेसिटी रेशियो है उसको भी इंक्रीज करेंगे तो ये हमारा थर्मल एफिशिएंसी बढ़ेगा, यानी कि मोनोटोमिक गैस जो होगा उसका थर्मो थर्मल एफिशिएंसी सबसे ज़्यादा होगा। तो इस प्रकार से ये OTTO CYCLE है जिसके ऊपर हमारा four stroke SI engine work करता है। तो I think इसमें क्लियर हो गया होगा। अगर कुछ डाउट हो तो हमें कमेंट करें। Thank you.